इस वीडियो में आपके पूछे हुए क्वेश्चंस हैं, उनको आंसर करेंगे हम लोग। दर्पण ने पूछा है RBM Infracon and Kesar India SME stock लेने का सोचा रहा हूँ, प्लीज़ गाइड मी। ठीक है, देखते हैं कौन सा स्टॉक है ये। इन्होंने ही Sigma Solve वाले वीडियो पे थोड़ा और ऐड करने चाहता हूँ, मुझे होल्डिंग इंक्रीज करना है, कितने प्राइस पे खरीदना चाहिए वगैरह वगैरह इन्होंने पूछा है, तो इसको दोबारा डिस्कस करेंगे। इसके अलावा तेजस ने पूछा है Accelya के बारे में, श्रुति ने पूछा है Sonacoms, Praj Industries, Vishnu Protean के बारे में। इसमें से कई सारे हमने रिसेंटली डिस्कस किए थे, लेकिन दोबारा एक बार चेक कर लेंगे। पराग ने पूछा है एग्रो लाइफ के बारे में, विधु ने पूछा है Navin Fluorine, मेट्रोपोलिस, रिलैक्सो, इसको भी रिसेंटली हमने डिस्कस किया था, दोबारा एक बार लेवल चेक करेंगे। आशीष ने पूछा था Sealmatic के बारे में, इसके लेवल्स मैं चेक कर लूंगा। और Paradeep Phosphates के बारे में लास्ट वीडियो में ही हमने डिस्कस किया था एग्जिट लेवल, इसमें हम लोग एंट्री के बारे में बात कर लेंगे। तो शुरुआत करते हैं RBM Infracon लिमिटेड से। अपर सर्किट में ये स्टॉक ऊपर जा रहा है, एएसएम कैटेगरी में है, ये माइक्रो कैप स्टॉक है। पीई देख सकते हैं कितना खतरनाक है, तो इसमें एंट्री करने के बारे में भी सोचना बिल्कुल बेकार है। इंडस्ट्री पी से दुनिया का हाई चल रहा है, ठीक है। आरओसी आरओई बहुत अच्छा है, प्रमोटर्स की होल्डिंग ज़बरदस्त है, डिविडेंड अभी नहीं दे रहा, फाइनेंशियल्स उतने कुछ खास नहीं है, तो इसको कौन ऊपर लेके जा रहा है, क्यों ऊपर लेके जा रहा है, वो हम लोग को और इसके फंडामेंटल्स देखने पे समझ में आएगा। तो यहाँ पे कोई FII DII इसमें नहीं है। प्रॉफिट एंड लॉस की बात करेंगे, I mean sales and profit की बात करेंगे, तो यहाँ तो कंसिस्टेंटली इंक्रीज है सेल्स में, तो अच्छी बात है, ये रीज़न हो सकता है। और यहाँ पर भी एक थोड़ी बहुत तेज़ी दिखाई दे रही है, ठीक है, तो ये ओके ओके है। और यहाँ पे हमारे पास दिसंबर का क्वार्टरली डेटा आया हुआ है, जिसमें ईयर ऑन ईयर रेवेन्यू में तो तेज़ी है, और बात करेंगे प्रॉफिट की तो इसमें भी बहुत ज़्यादा तेज़ी है। तो ये रीज़न है जिसकी वजह से ये भाग रहा है। कहाँ भाग रहा है ये देखिए, ये इसका प्राइस चार्ट है ऑल टाइम का, और ये देखिए कहाँ से ये सौ रुपये के नीचे से है, I mean पचास साठ के आसपास था, और अभी कहाँ चल रहा है, छः सौ सात सौ के बीच में चल रहा है। तो बहुत ही कम टाइम में इसने बहुत ज़्यादा पैसा बना के लोगों को दे दिया है, मल्टी बैगर जिसे बोलते हैं वैसा ये हो चुका है। तो अभी इसमें एंट्री करने के लिए बिल्कुल भी सही टाइम नहीं है। यहाँ देख सकते हैं मीडियन यहाँ पर है, मीडियन की लाइन कहाँ है, बहुत बहुत नीचे है, और अभी ये बहुत महंगा चल रहा है। तो अब ये जैसा चल रहा है जाने दो, अगर आपके पास ऑलरेडी है तो होल्ड करके रखो, तेज़ी का मज़ा लो। जब भी इसमें सेलिंग शुरू होगी तो हो सकता है वो भी लोअर सर्किट के साथ में ही चले। ओके, अब आप इसमें प्रॉफिट बुकिंग का लेवल अगर जानना चाहते हो तो आ, मुझे लगता नहीं है कि इसमें वो सब अप्लाई होगा इस तरह से भागने वाले स्टॉक में, लेकिन फिर भी जस्ट फॉर your information 710 के आसपास में इसका प्रॉफिट बुकिंग का लेवल दिखाई देता है। तो अगर 710 के लेवल को ये ब्रेक कर देता है, एक चांस तो है कि 700 710 के आसपास में कहीं पे भी 710, 720, 700 वहाँ पे कहीं से हो सकता है इसमें सेलिंग या थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग दिखाई दे। और अगर वैसा नहीं होता है और ये इस लेवल को ब्रेक कर देता है तो जब भी ये वापस आएगा तो पहला इसका सपोर्ट 700, 710, 720 के आसपास का रेंज होगा। अब जस्ट फॉर your information, अगर आपको इसे बाय करना है, वैसे तो मिलेगा नहीं क्योंकि अपर सर्किट में जा रहा है, लेकिन अगर आपको ये मान लो इसी प्राइस पे, जिस प्राइस पे ये अभी है, अगर इसी प्राइस पे लेना है तो मिनिमम हज़ार क्वांटिटी एक लॉट जो है ये लेना पड़ेगा। मतलब six lakh seventy two thousand five hundred rupees आपको मिनिमम इसमें लगाने पड़ेंगे, तब जाके आपको इसका स्टॉक मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। अगला स्टॉक है Sigma Solve लिमिटेड। तो पिछले साल जो भी लेवल्स थे वो सब अब नल एंड वॉइड हो चुके हैं, अब नए लेवल्स हैं इस साल में। तो इस माइक्रो कैप स्टॉक में अगर कोई आप में से एंट्री ढूंढ रहा है तो पहले एक बार इन्वेस्टर्स चेक कर लेते हैं, यहाँ कुछ चेंजेस है क्या। दिसंबर में कोई चेंजेस नहीं है, तो यहाँ कोई नेगेटिविटी नहीं। क्वार्टरली रिजल्ट अभी आया नहीं है और मैक्सिमम टाइम में अगर पीई रेशियो देखेंगे तो ईपीएस यहाँ तक तो बढ़ता हुआ दिख रहा है और पीई जो है अपना मीडियन के पास है। तो अगर किसी को सही प्राइस में ये मिल जाए तो लिया जा सकता है। मैं क्या कंसिडर कर रहा हूँ वो मैं आपको बता देता हूँ। अगर इसमें मुझे एंट्री करनी है तो मैं 400 के नीचे के लेवल जो होंगे, जो इस सपोर्ट के नीचे के लेवल होंगे, वहीं पे एंट्री करूँगा। 400 या इसके नीचे जब ये जाएगा तब मैं इसको दोबारा ट्रैक करना शुरू करूँगा। और अगर आप इसे होल्ड कर रहे हो और सोच रहे हो इसमें से थोड़ा प्रॉफिट बुक करना है तो मुझे लगता है 800 से पहले नहीं करना चाहिए। ठीक है, 800 तक मुझे लगता है ये चला जाएगा। गाइज एक बात याद रखना, अगर आप स्विंग ट्रेडर हो तो मेरे जो लेवल्स हैं वो आपके काम के नहीं होंगे, because मैं जो लेवल्स बताता हूँ वो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से बताता हूँ किसी भी स्टॉक में। जब वो स्विंग ट्रेडिंग के लिए मैं बताऊंगा तो मैं आपको बोल दूंगा कि ये स्विंग ट्रेडिंग के लिए बता रहा हूँ। अदरवाइज बाय डिफ़ॉल्ट किसी भी वीडियो में अगर मैं कोई लेवल्स बता रहा हूँ तो वो वो वाले लेवल्स हैं जो मैं कंसिडर कर रहा हूँ अपने लिए लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से। अगला स्टॉक जिसमें आपने एंट्री लेवल पूछा है वो है Sonacoms, Sona BLW। अब इस स्टॉक में मैं आपको एक प्रूफ देता हूँ। पिछले कई सारे वीडियोस में मैंने बोला है, जो मैं लेवल्स आपको बताते रहता हूँ ना, उसमें बहुत सारे लोग आप लाइट ले लेते हो, लेकिन मैंने प्रूफ आपको रेगुलरली बहुत सारे स्टॉक्स में दिया है। लेकिन आप देखो कैसे इग्नोर करते हो वो मैं आपको दिखाता हूँ, और मेरे लेवल्स कितने प्रिसाइज हिट हुए हैं वो आप देखो इसमें। अभी देखो हमारे चैनल पे दो वीडियोज़ हैं, एक ये और एक इससे पहले वाला, जो कि 10 महीने पहले कब डाला था मैंने, 16 मार्च के आसपास में मैंने ये वीडियो डाला था। अब देखो इसमें कितने लोगों ने इसको देखा है या जो भी कमेंट किया है, कितने लोगों ने इसको देखा है आप देखो एक बार। यहाँ नीचे क्या दिखाई दे रहा है आपको, एक भी लाइक नहीं, एक भी कमेंट नहीं। ओके, 51 लोगों ने इस वीडियो को देखा है, लेकिन क्या मिस किया है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ ये वीडियो चल रहा है और यहाँ पे मैंने आपको इस जोन में बताया था कि मैं यहाँ पे बाइंग कर चुका हूँ। मैंने आपको एग्जैक्ट प्राइस भी बताया, डेट भी बताया, ठीक है, हर चीज़ बताई मैंने यहाँ पे। हाँ, एक डिस्क्लेमर दिया था जो कि हर यूट्यूबर को देना ही पड़ता है कि आपको बाइंग का सजेशन नहीं है, लेकिन मैंने यहाँ पे बाय किया, ये मैंने इस वीडियो में बोला है। और अब यहाँ चार्ट में चलते हैं, ठीक है, और यहाँ पे आके हम लोग देखते हैं कि 411 पे मैंने खरीदा था, मैंने आपको बता भी दिया था, कितने लोगों ने देखा, कितने लोगों ने उसको फॉलो किया पता नहीं। देखो 411 कहाँ है, यहीं कहीं है। क्या ये इससे नीचे गया? जिस दिन मैंने वीडियो बनाया उसके बाद ये उससे नीचे गया ही नहीं, वो हमेशा रिकवर ही कर रहा है। और आज के दिन आप देखो इसका प्राइस क्या हो रखा है, फाइव एटी फाइव रुपीज़। देखो अब ये बहुत बड़ा मल्टी बैगर नहीं बना, ये अलग टॉपिक है। ओके, इस तरह से भागता तब तो बहुत ही गजब प्रॉफिट मिल जाता। यहाँ से यहाँ तक गया, थोड़ा स्लो भागा, लेकिन टॉपिक वो नहीं है। टॉपिक ये है कि बॉटम कितने प्रिसाइज मिल जा रहे हैं यहाँ पे, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहे हैं। अब कुछ लोग सोचेंगे मैं घमंड कर रहा हूँ, तो हाँ मैं घमंड कर रहा हूँ भाई, मैं बहुत कॉन्फिडेंटली आपको कोई लेवल्स बताता हूँ, ठीक है, और उसके लॉजिक्स भी बताता हूँ कि मैं फर्स्ट लेवल यहाँ इन्वेस्ट कर रहा हूँ, अगर उससे नीचे जाता है तो मैं यहाँ इन्वेस्ट करूँगा, उससे नीचे जाता है तो मैं यहाँ इन्वेस्ट करूँगा और इसके नीचे इन्वेस्ट नहीं करूँगा। हर चीज़ का मैं लॉजिक देता हूँ जो मैं सोच रहा हूँ, क्योंकि मैं भी आपके साथ साथ ही पैसे लगा रहा हूँ। और मैं कभी ऐसा नहीं करता कि मैंने इन्वेस्टमेंट कर दिया इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि इन्वेस्टमेंट करो या आपको करना चाहिए। आप कभी भी देखना, मैं यूट्यूब में और टेलीग्राम में पहले से ही बताते रहता हूँ कि मैं यहाँ खरीदने वाला हूँ या मुझे यहाँ लेवल्स दिख रहे हैं, मुझे ये शेयर अच्छा लगता है तो मैं खरीदने वाला हूँ, बस इतना ही बताता हूँ। खरीद के नहीं बोलता कि अब मैंने खरीद लिया अब आप स्टॉक को भगाओ, ठीक है। चलिए अब ये तो बात हो गई कि आ, मैं जो लेवल्स दे रहा हूँ उसका प्रूफ वगैरह सब ये सब चल रहा था। चलिए अब जिनके पास नहीं है वो क्या करेंगे, वो 411 का वेट करेंगे? नहीं, अब आपको 411 इतनी जल्दी देखने को नहीं मिलेगा, शायद कभी नहीं देखने को मिलेगा। ऑब्वियसली मैं तो नहीं चाहूँगा कभी मिले, ठीक है। तो 585 अभी ये चल रहा है, इसमें इन्वेस्टर्स में आके हम लोग देखेंगे यहाँ पे कोई चेंजेस है नहीं, यहाँ पे कोई चेंजेस है, थोड़ा बहुत चेंज दिख रहा है, यहाँ पे कोई चेंजेस है नहीं, यहाँ पे भी कोई मेजर चेंज नहीं है, न्यूट्रल बना हुआ है, पॉजिटिव साइड ही हम लोग इसे देख के चल सकते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस वगैरह में बहुत अच्छा दिख रहा है इसका प्रॉफिट, तो नीचे गिरने का कोई मतलब नहीं बनता। दिसंबर का डेटा यहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं, ईयर ऑन ईयर में क्या हुआ है, तेज़ी, क्वार्टरली में भी तेज़ी, सॉरी क्वार्टरली में तेज़ी नहीं है लेकिन ईयर ऑन ईयर में तेज़ी है। और यहाँ पे अगर प्रॉफिट्स देखेंगे तो प्रॉफिट्स में भी तेज़ी दिखाई दे रही है, ठीक है। और यहाँ पे क्वार्टरली में तेज़ी है, यहाँ सेल्स में रेवेन्यू में तो कमी है लेकिन प्रॉफिट में कमी नहीं है, प्रॉफिट में तेज़ी है। तो हर चीज़ इसमें प्रॉफिट दिख, मतलब सॉरी अच्छी दिखाई दे रही है।
अब यहाँ पे आके इसका पीई रेशियो देखेंगे तो अभी के टाइम पे भी बहुत अच्छा दिख रहा है। बस ये लेवल जो है देखो अभी भी पीई इसका नीचे ही है, मतलब जो हमने अभी बात की ना कि ये भागा नहीं है बहुत ज़्यादा, तो ये अभी नहीं भागा, इसका मतलब अभी भी इस लेवल पे भी मौका दे रहा है इन्वेस्टमेंट करने के लिए। अभी भी ये महंगा नहीं है, Undervalued ही चल रहा है। अब रही बात इसमें इन्वेस्टमेंट कहाँ करना चाहिए, 565 के नीचे ये अभी गया था, ओके, ये शायद यहाँ कहीं विक बना था इसका और वहीं पे चल रहा है। 565 के नीचे, I mean नीचे कहीं पे भी अगर ये अच्छे से आ, किसी दिन किसी रीज़न से गिरता हुआ दिखे तो वहाँ पे एंट्री की जा सकती है। जनवरी का जो लेवल था वो 490 रुपीज़ का था, लेकिन वहाँ पे आने के चांसेस शुरू से ही बहुत कम थे, तो इसलिए अभी तो मुझे नहीं लग रहा कि लास्ट तीन दिन में ये 565 सॉरी जो भी अभी जिस प्राइस पे चल रहा है वहाँ से गिर के 590 तक आ जाएगा, ऐसा मुझे नहीं लग रहा। ओके, तो इसमें क्या कर सकते हैं, अगर आपको हिम्मत करनी है अभी 565 के आसपास कहीं दिखे तो एंट्री करनी है तो वो आपकी कॉल है, और नहीं अगर वेट करना चाहते हो मंथली एसआईपी लेवल के तो आपको क्या करना है, आगे आने वाले महीनों का वेट करना है। तो हो सकता है आपको थोड़ा सा ऊपर में मिले या हो सकता है थोड़ा ज़्यादा नीचे में मिले, वो कोई बता नहीं सकता। और रही बात इस साल के इसमें प्रॉफिट बुकिंग के लेवल की, तो वो आठ सौ रुपये के ऊपर है, मतलब इस लेवल के भी ऊपर है, जहाँ पे ये यहाँ पे रेसिस्टेंस जहाँ पे था ना, इसी लेवल पे इसका इस साल का भी एक प्रॉफिट बुकिंग का लेवल है। तो हो सकता कि इसमें जो ये लेवल था उसी लेवल से ये टकरा के वापस जाए। अगर यहाँ पे रिजल्ट ख़राब होते हैं या बहुत अच्छे नहीं होते तो ये नीचे जाएगा, अदरवाइज़ यहाँ से ये ब्रेकआउट कर सकता है। नेक्स्ट स्टॉक है Praj Industries. काफ़ी अच्छा भागता हुआ स्टॉक है ये। आ, इसमें आप देखेंगे तो प्रमोटर्स की होल्डिंग बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन डिविडेंड कंपनी देती है। इन्वेस्टर्स में आके चेक करेंगे तो यहाँ पे प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है वो बहुत पहले से ही इतनी ही रही है, तो ये कोई टेंशन वाली बात नहीं है। बाकी यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं है, यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं है, यहाँ पे बहुत अच्छा चेंज है। इनफैक्ट पब्लिक से स्टेक DII ने लिया है, म्यूचुअल फंड वालों ने जब लिया है, बहुत डबल पॉजिटिव चीज़ है ये, ठीक है। इंडियन कंपनी के लिए इंडियन म्यूचुअल फंड वाले जब कॉन्फिडेंट हो जाते हैं तो मैंने कई बार बताया है बहुत बड़ी पॉजिटिव चीज़ होती है, ठीक है। अभी यहाँ पे अगर क्वार्टरली रिजल्ट इसके आए नहीं हैं तो आने देते हैं, और मैक्सिमम टाइम का चार्ट देखेंगे तो यहाँ से इसमें तेज़ी है, उसके पहले बोरिंग है ये, ओके। तो किसी को इग्नोर करना है तो इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन कंसिडरिंग कि इन्वेस्टर्स में यहाँ पे FII और DII की होल्डिंग काफ़ी बहुत ज़्यादा अच्छी है, तो इसके लिए हम लोग इसे अभी कंसिडर कर सकते हैं। ये वैसी कंपनी अब नहीं रही कि इसमें मतलब इन्वेस्टर्स नहीं है अच्छे वाले, तो अच्छे वाले इन्वेस्टर्स इसमें आ गए हैं, तो हम लोग इसे देख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे, पीई रेशियो आके देखेंगे। तो ईपीएस बहुत अच्छे से बढ़ रहा है, बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। मीडियन यहाँ है, पीई उसके थोड़ा सा ही ऊपर है। तो अगर गिरने का वेट करना चाहते हो तो गिरने का वेट कर सकते हो, या तो अच्छे प्राइस पे मिले तो इसमें एंट्री भी की जा सकती है। डिस्काउंट बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन जब भी अच्छा स्टॉक थोड़ा बहुत गिरे तो हम लोग उसे कंसिडर कर सकते हैं। अब देखो 500 के नीचे अगर ये जाता है तब इसको हम लोग कंसिडर कर सकते हैं ट्रैकिंग के लिए। और जनवरी का जो लेवल था वो साढ़े चार सौ का था, 450 का। अगर 450 पे ये जनवरी में ही चला जाता है तो इसमें एंट्री की जा सकती है, अदरवाइज 500 के नीचे में इसको आगे आने वाले महीनों में भी हम लोग ट्रैक कर सकते हैं। किसके लिए? मंथली एसआईपी लेवल के लिए, ठीक है। और प्रॉफिट बुकिंग लेवल कहाँ होगा? प्रॉफिट बुकिंग लेवल साढ़े आठ सौ के ऊपर होगा। अगला स्टॉक है Vishnu Chemicals लिमिटेड। इसको हमने कई बार डिस्कस कर लिया है रिसेंटली, कई बार आप लोगों ने पूछा है और हर बार मैंने इसे डिस्कस किया है। यहाँ पे ये एक चीज़ देख लेना कि प्रमोटर्स की जो भी होल्डिंग है उसमें लगभग पौने चार परसेंट के आसपास गिरवी रखा है इन लोगों ने। बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन ठीक है। और डिविडेंड भी दे रही है कंपनी। फाइनेंशियल्स अभी के टाइम पे बहुत अच्छे दिखाई दे रहे हैं, ये सब हमने डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। इन्वेस्टर्स में आके देखेंगे तो यहाँ कोई चेंजेस नहीं है। यहाँ पे एफ आई ने बहुत स्टेक कम किया है, डी आई ने वो स्टेक बढ़ा लिया है, तो न्यूट्रल इसे बोल सकते हैं। और बात करेंगे क्वार्टरली रिजल्ट की तो नहीं आया है। और पीई रेशियो देखेंगे तो यहाँ पे ईपीएस गिर रहा है, तो इसीलिए अभी ये हम लोग कंसिडर करना चाहें या ना करना चाहें वो आपकी कॉल है। वैसे है ये मीडियन के आसपास ही, ठीक है। तो अगर ईपीएस बढ़ता हुआ होता तो इसमें एंट्री करना थोड़ा सही रहता, अदरवाइज़ इसमें अभी देख सकते हो लोअर हाइज बन रहे हैं। तो लोअर हाइज जब भी बनते हैं तो थोड़ा नेगेटिव होता है, लेकिन यहाँ हाइयर लोज भी बन रहे हैं, तो इसलिए ये एक तरह से क्या बोल सकते हैं, एक ट्रायंगल बनाता हुआ दिख रहा है। तो इसमें ट्रायंगल ऊपर ब्रेक करता है तो ऊपर जाएगा, नीचे ब्रेक करता है तो नीचे जाएगा। तो ये आप अपने ब्रोकर के ऐप पे बना सकते हो। वैसे अभी ये जिस लेवल पे है ये लेवल ख़राब नहीं है, लेकिन फिर भी अगर जनवरी में ये 280 के आसपास आता तब इसमें एंट्री की जा सकती थी। अभी का लेवल उतना भी ज़्यादा अट्रैक्टिव मुझे नहीं लग रहा। अब ये जो स्टॉक है इसको हमने एक ही बार किसी वीडियो में डिस्कस किया था। काफ़ी इंटरेस्टिंग इसका चार्ट है मैं बोलूँगा, ठीक है। लेकिन फंडामेंटल एक बार देख लेते हैं। प्रमोटर्स नहीं है, आर ओ सी आर ओ ई जो है थोड़ा एवरेज टाइप का ही है, पी ई जो है स्टॉक का वो इंडस्ट्री पी से थोड़ा ज़्यादा है, डेट फ्री कंपनी है, तो काफ़ी मिक्स चीज़ें हैं इसमें, है ना। इन्वेस्टर्स में आके यहाँ पे देखेंगे तो इसको कौन चला रहा है, F I I and D I I चला रही हैं। और पब्लिक के पास बहुत बड़ा स्टेक रखा हुआ है, चालीस परसेंट के आसपास का स्टेक पब्लिक के पास है। तो इसमें मेन जो ओनर है वो डी आई आई ही है समझो, है ना। म्यूचुअल फंड ही फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा लेके बैठे हुए हैं, तो टेंशन वाली बात नहीं है। अगर fifty percent sixty percent including F I I अगर होल्ड कर रही है। तो आ, कोई बहुत टेंशन लेने वाली बात नहीं है, इसको होल्ड कर सकते हैं या बाइंग भी इसमें की जा सकती है। इसको आप कैंडल वाले चार्ट में देखोगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। यहाँ पे मैक्सिमम टाइम वाले चार्ट में कुछ आपको समझ में ज़्यादा आएगा नहीं, लेकिन ये है इसका प्राइस चार्ट। तो जहाँ से ये शुरू हुआ था वहीं पे मूव कर रहा है अभी भी। हाँ, लिस्टिंग गेन में जो जिनको आईपीओ मिला होगा वो अभी इसमें प्रॉफिट में ही होंगे, लेकिन जो है उठापटक देख के थोड़ा सा परेशान हो रहे होंगे, I can understand. तो इसमें जो लेवल्स है वो 1200 के नीचे में ही एंट्री के लेवल्स अभी के टाइम पे सही होंगे, और कहाँ पे इसे लेना चाहिए मुझे वो लेवल्स नहीं दिख रहे, तो आ, मैं कुछ अंदाज़ा नहीं लगा पा रहा, इसलिए मैं आपको कोई नंबर नहीं बोलूँगा। लेकिन 1200 के नीचे में ये थोड़ा सा अट्रैक्टिव होता हुआ दिख रहा है। प्रॉफिट बुकिंग इसका काफ़ी ऊपर है, अगर यहाँ से ये नीचे नहीं आता और ऊपर चला जाता है तो दो हज़ार के भी ऊपर ये जाके थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग दिखा सकता है। आपने Accelya सॉल्यूशंस के बारे में दोबारा पूछा था, इस पर ऑलरेडी वीडियो बनाया था हमने, लेकिन आपने दोबारा पूछा है तो भाई बोलूँगा तो मैं वही सेम चीज़, राइट। तो इसमें अगर आपको दोबारा लेवल्स जानना है तो अभी भी मैं वही बोलूँगा, 1400 के नीचे इसमें एंट्री लेवल थोड़ा सही लग रहा है और प्रॉफिट बुकिंग इसका अराउंड 2100 के आसपास है। इसके अलावा और मैं कुछ नहीं बोल सकता, ठीक है। 1400 यहाँ है, इसके नीचे जब जाएगा तब इसे दोबारा डिस्कस करेंगे। बाकी स्टॉक बहुत अच्छा है। अगला स्टॉक है Best Agrolife लिमिटेड। अब देखिए, मैंने आपको Sonacom में अपना अचीवमेंट बता दिया था कि कहाँ पे मैंने लेवल बताया, वहाँ से मार्केट नीचे नहीं गया। अब देखो यहाँ पे मैं थोड़ा एक गड़बड़ बताता हूँ, गड़बड़ नहीं थी, ये होता ही है, प्रोबेबिलिटी तो ऑब्वियसली रहेगी ही। एग्जैक्टली मैं जहाँ से बताऊंगा वहीं से मार्केट भागने लगा हर बार, तब तो फिर मैं फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस करना शुरू कर दूंगा ना। तो देखिए इसमें क्या हुआ था, इसमें मैंने बाइंग की थी, ये भी मैंने आपको बताया था पहले भी। इसमें मैंने अराउंड एट सेवेंटी सेवन पे शायद मैंने बाइंग की थी, जो कि हमारा monthly S I P level hit हुआ था वहाँ पे। और उस टाइम में भी सिचुएशन जो है चार्ट की इस तरह की ही थी कि ईपीएस ऐसा ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहा था और ये पीई जो है नीचे चल रहा था। तो मैंने कोई गलत बाइंग नहीं की है, बस ये है कि ईपीएस श्योर नहीं था तो वो हमारे लिए फेवर में नहीं रहा और वहाँ से और इसमें मंदी देखने को हमको मिली है। यहाँ पे देखिए, ठीक है, 877 बहुत ज़्यादा मैंने ऊपर बाई नहीं कर रखा है, अभी भी पलट सकता है। तो 877 के आसपास मैंने कहीं पे बाई किया है और अभी ये इसके नीचे चल रहा है, ठीक है। तो कोई बात नहीं, अगर यहाँ से ये और 10-20% गिरता है तो मैं बाइंग करूँगा, एवरेजिंग करूँगा, है ना। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए इन्वेस्टर्स में आके देखेंगे तो यहाँ पे एक सेलिंग है, यहाँ पे एक सेलिंग है, ये दोनों नेगेटिव चीज़ है। तो इसको आ, मतलब उस टाइम में बाइंग जब मैं कर रहा था उस टाइम में दिसंबर का डेटा नहीं था, लेकिन अब तो डेटा है। तो आप चाहो तो वेट कर सकते हो, ये नेगेटिव मान के आप वेट करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी इसका रिज़ल्ट आया है क्या? नहीं, इसका रिज़ल्ट नहीं आया है। तो रिज़ल्ट आने के बाद आप डिसाइड कर सकते हो कि इसमें और गिरावट देखना चाहते हो वहाँ पे एंट्री करोगे, या इसमें एंट्री करना ही नहीं है, वो आपकी कॉल है, ठीक है। लेकिन मैं लेवल्स बता देता हूँ बस। अभी जनवरी का जो लेवल इसका था वो 710 के आसपास का था, वहाँ गिरने की उम्मीद मुझे लग तो नहीं है इतनी ज़्यादा यहाँ पे जल्दी यहाँ पे आएगा, आ, क्योंकि दो तीन दिन ही है, आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है। अगर लेना है तो ले सकते हो, अदरवाइज़ यहाँ पे हमको छोटी सी नेगेटिविटी दिखी है तो इग्नोर भी किया जा सकता है इस लेवल को। अगर इसमें काफ़ी गिरावट हुई तो 600 क्या ये 580 को भी हो सकता है फिर बीट कर दे, 580 के भी नीचे जा सकता है, ठीक है। तो अभी इसमें कोई श्योरिटी नहीं है, अभी बहुत सारी अनसर्टेनिटी बनी हुई है इसमें, तो बाद में इसको डिस्कस करते रहेंगे हम लोग, हर महीने एक बार डिस्कस इसे कर लेंगे, ठीक है। अगला स्टॉक है Navin Fluorine इंटरनेशनल। अब इसमें कुछ चीज़ें हो रही हैं, क्या हो रही हैं कि जो हमारा जो एंट्री लेवल है वो यहीं कहीं पे था, ठीक है, उसके नीचे ये चल रहा है। अब देख सकते हो इसने पिछला जो सपोर्ट था उसको ब्रेक किया हुआ है, तो अब ये यहाँ से हो सकता है काफ़ी नीचे जाए, हो सकता है यहाँ से पलट जाए, लेकिन ज़्यादा चांसेस इसके यहाँ से नीचे जाने के टेक्निकली लग रहे हैं। ओके, पीई रेशियो देखेंगे तो अभी भी ये बहुत ऊपर है अपने मीडियन से, तो गैप काफ़ी है, स्कोप काफ़ी है नीचे गिरने का, प्राइस के नीचे गिरने का, ठीक है। ईपीएस ठीक ठाक चल रहा है, थोड़ा बहुत गिरता हुआ हल्का फुल्का, बाकी सब लग रहा है कि गिरेगा ये थोड़ा सा। इन्वेस्टर्स में आके एक वेरिफिकेशन लेते हैं, यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं है। यहाँ पे FII ने बहुत बड़ी सेलिंग की हुई है और DII ने उतनी बड़ी बाइंग नहीं की है, दो परसेंट के आसपास यहाँ लिया है, यहाँ पे एक परसेंट पब्लिक ने लिया है। तो बोल सकते हैं कि neutral to little bit of negative बोल सकते हैं इसको, है ना। क्वार्टरली रिजल्ट नहीं आए हैं, बाकी चार्ट हमने डिस्कस कर लिया। अब इसको अगर किसी को लेना ही है अभी तो आप ले सकते हो, ख़राब स्टॉक तो नहीं है, लेना चाहो तो ले सकते हो, नहीं अगर बिल्कुल ही ख़तरनाक लेवल पे आप लेना चाहते हो तो दो लेवल्स में बता देता हूँ, आपकी मर्ज़ी आप कहाँ तक वेट करना चाहो। एक आपको थ्री वन थ्री ज़ीरो के आसपास का रहेगा और फाइनल जो लेवल रहेगा, अगर मान लो बहुत ही गिरावट इसमें कंटिन्यू रही तो टू फोर सिक्स ज़ीरो के नीचे मैं कभी एंटर नहीं करूँगा, ठीक है। Two four six zero is the final level, obviously इसके around is the final level, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल इसको इग्नोर करो, यहाँ तक वेट करना चाहो तो कर सकते हो, आया तो अच्छी बात है। अगला स्टॉक है Metropolis Healthcare लिमिटेड। काफ़ी नुकसान पहुंचाया है इस स्टॉक ने काफ़ी लोगों को, लेकिन अभी जो है थोड़ा इंटरेस्टिंग ये लग रहा है। मैं श्योर नहीं हो पा रहा इस स्टॉक के बारे में, इसलिए मैं बोल नहीं रहा, लेकिन मैं इसे देख रहा हूँ तो बहुत बार ऐसा मन हो जाता है इसमें एंट्री करने का, तो एक बार देख लेते हैं। बाकी चीज़ें ओके, यहाँ पे प्रमोटर्स ने कोई चेंजेस नहीं किए हैं, यहाँ पे एफआईए ने सेलिंग की है, काफ़ी बड़ी सेलिंग, और DII ने काफ़ी बड़ी बाइंग की है, ठीक है। तो ये जो बाइंग हुई है ना म्यूचुअल फंड की तरफ से, इसकी वजह से मैं थोड़ा ज़्यादा इसमें पॉजिटिव हो गया हूँ। देखिए पब्लिक की भी होल्डिंग जो है कम हुई है, ओके, तो ये मुझे पॉजिटिव लग रहा है, काफ़ी पॉजिटिव चीज़ लग रही है इसमें देखने में।
अब दूसरी अगर क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे तो यहाँ तो रिजल्ट है ही नहीं, और ये प्रॉफिट एंड लॉस की बात करके अभी कोई फ़ायदा नहीं है। प्रॉफिट एंड लॉस वैसे ख़राब नहीं है, आप देखोगे तो बहुत ख़राब नहीं है, ठीक है। ये तो लास्ट ट्वेल्व मंथ्स का डेटा है, लेकिन इसके पहले भी देखोगे तो इसमें बहुत ज़्यादा ख़राब रिजल्ट नहीं है, ठीक है। यहाँ से ये तो ऑब्वियसली ख़राब दिख रहे हैं, इसी की वजह से मार्केट ने इसको कैसा पीटा है। आप देखो यहाँ पे मैक्सिमम टाइम में, ये देखो, देख रहे हो। लेकिन यहाँ पे क्या है ना, ये यहाँ से गिर नहीं रहा, ऐसा लग रहा है कि ये या तो यहीं पे घूमता रहेगा या तो यहाँ से धीरे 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 करके ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। और डी I I की बाइंग हुई है तो थोड़ा और ऐसा लग रहा है कि इसमें एंट्री थोड़ी बहुत की जाए तो ख़राब नहीं होगा। अब देखो अगर किसी को एंट्री करनी है तो रिस्क समझ के कर लेना। आ, वैसे अगर मुझे तेरह सौ या उसके नीचे मिलता तो मज़ा आ जाता, तब थोड़ा सा मैं कंफर्टेबल ज़्यादा रहता इसमें, लेकिन चौदह सौ पचास का भी लेवल ख़राब नहीं है। अब ये चौदह सौ पचास भी श्योर नहीं है कि चौदह सौ पचास आएगा, यहाँ कहीं पड़ेगा शायद, तो ये भी श्योर नहीं है। लेकिन देखो अगर आ, कौन सा लेवल आपको समझ में आता है, आप उस लेवल पे एंट्री करना चाहो या इग्नोर करना चाहो तो इग्नोर भी कर सकते हो। हेल्थ केयर के वैसे अभी कोई भी स्टॉक भाग नहीं रहे तो आप इग्नोर भी कर सकते हो। अगला स्टॉक है Relaxo Footwear लिमिटेड। अगर मैंने आपको पहले नहीं बताया, मुझे याद नहीं है वीडियोस में मैंने बोला है या नहीं, लेकिन मेरे पास काफ़ी अच्छा खासा क्वांटिटी में ये Relaxo Footwear का शेयर रखा हुआ है बहुत पहले से। ओके, बहुत अच्छे लेवल पे, नीचे के लेवल पे है मेरे पास, इसीलिए मैं इसमें एवरेजिंग नहीं कर रहा। अदरवाइज़ इसमें अभी के टाइम पे भी जनवरी में भी हमारे जो मंथली एसआईपी लेवल होते हैं उसको हिट करके ये वहाँ से काफ़ी नीचे चल रहा है, ठीक है। मैंने टेलीग्राम पे या यूट्यूब में बोला नहीं है, लेकिन ये चल रहा है, काफ़ी नीचे चल रहा है वहाँ से, और मैं एवरेजिंग नहीं कर रहा। देखो मैं इसमें एवरेजिंग कब करूँगा, अगर मान लो इसमें गिरावट कंटिन्यू कंटिन्यू होती रही तो मैं 650 पे जाके एक फाइनल बहुत बड़ी बाइंग करूँगा और वहाँ से मैं इसको बिल्कुल देखना बंद कर दूंगा, ठीक है। उसके बाद नुकसान हुआ तो हुआ, ये मेरा रिस्क रहेगा, लेकिन 650 के नीचे मैं इसमें कोई एवरेजिंग कभी नहीं करूँगा। ओके, मैं ऐसा बोल नहीं रहा कि 650 जाएगा, पैनिक मत करने लग जाना, मैंने ऐसा कुछ नहीं बोला है, मैं बस बता रहा हूँ कि मैं इसमें एवरेजिंग क्यों नहीं कर रहा, ठीक है। बाकी पीई रेशियो देखोगे तो यहाँ पे अब ईपीएस बढ़ता हुआ दिखने लग गया है, लेकिन पीई अभी भी बहुत ऊपर है, तो प्राइस अगर इसका गिरता है तो इसमें कोई हैरानी वाली बात नहीं होगी। अभी बहुत महंगा पीई चल रहा है इसका, तो इसका गिरना बनता भी है, इसलिए यहाँ पे जो हमारा मंथली एसआईपी लेवल हिट भी हुआ है ना, उसमें भी बाइंग नहीं बनती है, ठीक है, मेरी ओर से ना है। और बात करेंगे इसमें इन्वेस्टर्स की, तो यहाँ पे कोई चेंजेस ऑब्वियसली नहीं दिख रहे, यहाँ पे थोड़ी सी इंक्रीज़ है, यहाँ पे भी थोड़ी सी इंक्रीज़ है, तो देखा जाए तो ये तो पॉजिटिव ही बना हुआ है, है ना। लेकिन इसको देख के भी मैं ये नहीं बोलूँगा कि इसमें बाइंग हमको करनी चाहिए। क्वार्टरली रिजल्ट नहीं आए हैं, वेट करेंगे हम लोग। अब ये स्टॉक कुछ अलग है, माइक्रो कैप है, बहुत अच्छा स्टॉक है, प्रमोटर्स की होल्डिंग से पता चल जाएगा, डिविडेंड भी दे रहा है ये स्टॉक। अब इसके इन्वेस्टर्स में आके पहले एक बार चेक कर लेते हैं यहाँ पे क्या हुआ। FII ने एग्जिट कर दिया है, DII ने स्टॉक कम कर दिया है, ठीक है। तो पब्लिक के पास वो बढ़ गया है, तो यहाँ पे एक नेगेटिविटी दिखाई दे रही है। क्वार्टरली रिजल्ट अभी नहीं आया और इसमें अगर पीई रेशियो की बात करेंगे तो मीडियन से बहुत ज़्यादा दूर ये नहीं चल रहा है। ईपीएस बढ़ता हुआ दिख रहा है लेकिन मीडियन से ज़्यादा दूर पीई नहीं है, ठीक है। तो एंट्री के लिए कोई बहुत ख़राब लेवल नहीं है। और बात करेंगे इसमें एंट्री करने के लिए, तो अभी मैं इसमें डिस्कशन करना चाहूँगा 475 के नीचे, ठीक है। इसके ऊपर में मैं इसमें कोई बाइंग नहीं करूँगा, ना मैं इसको ट्रैक करूँगा। स्टॉक बहुत अच्छा है लेकिन थोड़ा मेरे लिए कॉस्टली है अभी। ओके, 475 के नीचे जब जाएगा तब मैं इसको डिस्कस करूँगा। अगर मान लो नीचे नहीं जाता, ऊपर ही भागता रहता है और आपके पास अगर किस्मत से है तो आप इसे 950 तक होल्ड करके चल सकते हो। वहाँ पे जाके थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग करनी है तो कर सकते हो। रही बात Paradeep Phosphates लिमिटेड की, तो इसके बारे में हमने एग्जिट लेवल डिस्कस किया अपने लास्ट वीडियो में। एंट्री लेवल मैंने पता नहीं बताया कि नहीं बताया, याद नहीं है मुझे। पीई रेशियो देखेंगे तो अभी बहुत ऊपर चल रहा है और वैसे भी इसमें जो मेरा एंट्री का लेवल है वो 65 के नीचे में ही डिस्कस करने का था। एंट्री का बाद में सोचेंगे, 65 के नीचे जाने पे मैं इसको डिस्कस करना शुरू करता। एग्जिट के लिए आ, मैंने आपको बता दिया कि 90 रुपीज़ के आसपास में इसका एग्जिट का लेवल है, ठीक है। तो एंट्री के लिए बिल्कुल भी अभी लेवल में नहीं है, इसके नीचे जब ये जाएगा तब हम लोग इस पर बात कर सकते हैं, अदरवाइज़ मैं तो फ़िलहाल इग्नोर कर रहा हूँ। ओके, तो गाइज़ इस वीडियो में इतने ही क्वेश्चंस मैं सॉल्व कर पाऊँगा। अगले वीडियो में ट्राई करता हूँ मैं थोड़े और क्वेरीज़ को आंसर करने का या कोई सेट ऑफ स्टॉक्स के डिटेल्स बताने का आपको, बाइंग लेवल्स, एग्जिट लेवल वगैरह वगैरह। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो को लाइक वगैरह कर देना, है ना।